जय हिंद everyone, welcome to Royals Eduucation. Royals Eduucation पे आप सभी लोगों का स्वागत है। एंड आज चलिए हम पढ़ते हैं, जैसा कि आप लोगों के, अ, स्क्रीन पे ऊपर की तरफ स्क्रॉल होके आ रहा है कि डिफेंस वाली जो फाइल हमने आपको दी है उसको हम फ्राइडे, सैटरडे और संडे डेली 5 पी एम पे पढ़ेंगे और बाकी सारी क्लासेस जो हैं वो नॉर्मल ही रहेंगी। क्लियर है? सो प्लीज़ कंफर्म कीजिए दैट आप मुझे अच्छी तरीके से सुन पा रहे हैं। बताइए, कंफर्म कीजिए that I am visible and audible to all of you. Anyone please लिखो, लिखिए कि हमारी आवाज़ अभी आप लोगों तक अच्छी तरीके से पहुंच पा रही है, सुन पा रहे हैं आप लोग हमें, पा रही है, सुन पा रहे हैं आप लोग हमें। Okay, that's very good. चलिए राजवंत, मोस्ट welcome, जय हिंद। और, अ, अभी फ़िलहाल हम पढ़ने वाले हैं Classification of Missiles क्या है, IGMDP क्या है और Missiles of India, Bharat में कौन-कौन सी मिसाइलें हैं, ये सारी चीज़ें हम बहुत ही बेहतर तरीके से बड़े ध्यान से इसको पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? दीप्ति मोस्ट welcome. तो हिंदी में भी पढ़ेंगे, इंग्लिश में भी पढ़ेंगे, आराम से। काफ़ी बड़ी फाइल है और लगभग india के जितना डिफेंस सिस्टम है, अलग-अलग प्रकार की मिसाइलें, आर्टिलरी, कौन-कौन से जहाज हैं, कौन से हेलीकॉप्टर हैं, नेवी की पावर क्या है, एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, india में कौन से ड्रोन क्या है, ड्रोन टेक्नोलॉजी क्या है, एंटी सैटेलाइट टेक्नोलॉजी क्या है, मिशन शक्ति क्या है, डीआरडीओ क्या है, इन सभी चीज़ों को हम एक-एक करके धीरे-धीरे पढ़ जाएंगे। सालू मोस्ट welcome. ठीक है, ये पूरी चीज़ें हम धीरे-धीरे धीरे-धीरे करके पढ़ जाएंगे। Right, India nuclear weapon programme क्या है? गुड इवनिंग हर्ष। india का न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम क्या है, कौन-कौन सी ट्रिटीज, कन्वेंशन, हाँ, डिसआर्मामेंट के लिए, डिसआर्मामेंट मतलब कि निशस्त्रीकरण के लिए पूरे विश्व में यह बात है कि भाई अगर कोई, अम, बॉम्ब्स बना रहा है, जैसे न्यूक्लियर बॉम्ब्स बना रहा है तो उसको डिसआर्मामेंट कैसे करना है, रासायनिक बॉम्ब अगर कोई रखा हुआ है तो कैसे उसको नहीं यूज करना है, इन सब के बारे में हम एक एक करके इन चीज़ों के ऊपर बात, अ, ये बात करेंगे। सीटीबीटी क्या है, एनएसजी क्या है, वार्निंग सिस्टम क्या है, सीडीएस क्या है। हर्ष, आपने ये फाइल ली है वहां से, ग्रुप से आपने ली है? This is very much important. बहुत ही, अ, सभी लोग, अगर आप लोगों ने फाइल नहीं ली है तो ये फाइल ले लेना, क्योंकि <clears throat> बाकी सब किताबों में मिल जाएगा। इसमें जो चीज़ें हैं वेरी गुड, अगर ली है तो। अंशिका मोस्ट वेलकम। तो इसमें जो चीज़ें हैं वो कई जगहों से निकाल करके निचोड़ करके लाई गई हैं, तो ये शायद चीज़ें ना मिल पाए, राइट। तो प्लीज़, अ, इसको आप लोग देखिएगा। फिर कौन-कौन सी ये चीज़ें, सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे, राइट। शुरुआत करते हैं हम Classification of missile से। Classification of missile यानी कि मिसाइलों का वर्गीकरण क्या है। देखो missile <coughs> missile किसको कहते हैं, व्हाट इज missile? Missile कोई भी ऐसी चीज जो फेंक करके मारी जाए। पहले पुराने जमाने में दो प्रकार के अस्त्र होते थे, दो प्रकार के हथियार होते थे। एक होता था अस्त्र और दूसरा होता था शस्त्र। क्लियर है? अस्त्र और शस्त्र दोनों में क्या अंतर था कोई बताएगा? अस्त्र और स-, अस्त्र और शस्त्र में क्या अंतर होता है कोई बताएगा? बोलिए। पुराना रामायण महाभारत आप लोगों ने बहुत देखा होगा, तो थोड़ा सा इस चीज पे कोई प्रकाश डालेगा कि भाई अस्त्र में और शस्त्र में क्या अंतर है। शस्त्र का मतलब भी हथियार होता है, अस्त्र का मतलब भी हथियार होता है, दोनों में क्या अंतर होता है बताइए, दोनों में ही क्या अंतर होता है। हिंदी इंग्लिश दोनों में ये फाइलें हैं, बट चूंकि जो missile का प्रकार है वो तो हिंदी में अगर पढ़ेंगे तो मतलब काफी ज्यादा चीजें ऐसे लगेंगी कि भाई, आ, चीजें आप लोग मतलब नहीं समझ में पाओगे। अ, सालू डिफरेंस शस्त्र अस्त्र डिफरेंस अस्त्र डिस्टेंस को कवर करता था। और वेरी गुड वेरी गुड। देखो मेन जो मुद्दा है missile क्या होती है सबसे पहले, तो मिसाइलों को जानने से पहले जो दो चीजें जानने की जरूरत है वो ये है कि अस्त्र क्या होते हैं और शस्त्र क्या होते हैं। आप लोगों ने रामायण महाभारत बहुत देखा होगा, उसमें दो चीजें समझ में आ गई होंगी। एक होता है अस्त्र। अस्त्र कहते हैं कि जिसे, जिसे दूरी से फेंक कर मारा जाए, दूरी से फेंक कर, फेंक कर मारा जाए। क्लियर है? दूरी से फेंक करके मारा जाए। हाँ, दूरी से फेंक करके मारा जाए मतलब कि किसी भी माध्यम से अगर आप, अ, उसको दूरी से फेंक करके मारते हैं तो वो ठीक है, हाँ, इनको हमेशा ही चलाने के लिए किन किन चीजों की आवश्यकता होती है? अग्नि, भाई किसी चीज को फेंकोगे, कैसे फेंकोगे? अग्नि के माध्यम से, गैस के माध्यम से फेंकोगे, किसी भी चीज को विद्युत के माध्यम से फेंकोगे, या किसी भी चीज को यांत्रिक उपायों के, यांत्रिक उपायों यानी कि मैकेनिकल, मैकेनिकल सिस्टम के माध्यम से फेंकोगे। ठीक है, उपायों से फेंक कर। इसमें जो मुख्य इंपॉर्टेंट जो चीज है वो ये है कि इसको फेंक कर मारा जाता है। नहीं अर्जुन, जस्ट स्टार्टेड, जस्ट स्टार्टेड, आप देख लो कुछ भी इस टाइम। बस मैं Classification of Missile बता रहा हूं, लेकिन Classification of Missile जानने के पहले हमें यह जानने की जरूरत है what is अस्त्र, what is शस्त्र। महाभारत महाभारत आप तो फिल्में बहुत देखते हैं, पुरानी फिल्में अगर देखिए तो यहाँ पे थोड़ा प्रकाश डालिए। तो अस्त्र कहते हैं जिसे दूरी से फेंक करके मारा जाए, अग्नि, गैस, विद्युत, यांत्रिक उपायों के माध्यम से। यानी कि अस्त्र हम कहेंगे अस्त्र which can be, which can be thrown by various means, various means, या यहां पे a type of weapon, a type of weapon, ऐसा हथियार जिसको which can be, जिसे फेंक करके मारा जाए। बहुत देखी है सर, पूरी महाभारत देखी है, right. By various means, various means कैसे? आपने धनुष लिया, धनुष, धनुष क्या है? एक मैकेनिकल सिस्टम है, लकड़ी होती है, लकड़ी के बाद उसमें धागे लगे होते हैं, तो एक मशीन है धनुष, यांत्रिक उपाय है, उससे उस पे बाण चला के मारते हो। बाण जब मारते हो तो बाण जो जाता है वो क्या है? बाण हमारा एक, बाण क्या है? बाण अस्त्र है। क्लियर है? By various means, may be जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, बो, बो एंड एरो, जैसे हो गया एरोज चला करके मारते हो। क्लियर है सबको? शस्त्र क्या है? शस्त्र भाई, शस्त्र क्या होते हैं? शस्त्र वो होते हैं जो काफी खतरनाक होते हैं, लेकिन हाथ में रख के लड़ना पड़ता है, जैसे तलवार, तलवार, गदा, बिल्कुल, फाइटर प्लेन से जो missile फेंकी जाएगी, राइट हर्ष, फाइटर प्लेन्स जो है, फाइटर प्लेन्स एक मैकेनिकल सिस्टम हो गया। Fighter plane is a mechanical system. Fighter plane से जो हथियार फेंके जाएँगे वो सारे के सारे अस्त्र कहलाएँगे। तो फाइटर प्लेन क्या है? It is a machine, it is a machine which can throw अस्त्र। क्लियर है हर्ष? शस्त्र वो होते हैं, शस्त्र काफी हथियार होते हैं, अ, काफी मतलब खतरनाक हथियार होते हैं, हथियार होते हैं जिन्हें हाथ में लेकर लड़ा जाता है, जिन्हें हाथ में लेकर लड़ा जाता है, ये समझने के लिए है, में लेकर लड़ा जाता है, लेकर लड़ा जाता है। एवरीबॉडी अंडरस्टूड दिस? तो अभी ये मेन मुद्दा जो हम जिसके ऊपर जिस पे हम बात करने वाले हैं, तो जो मेन मुद्दा है वो मुद्दा किस चीज पे हम बात करेंगे? हम नहीं बात करेंगे इन शस्त्रों के ऊपर, हम बात करेंगे खाली अस्त्र के ऊपर अभी, right? We are talking about only अस्त्र। तो यहीं से हमें missile मिलता है। What is missile? Missile क्या है? तो missile को हिंदी में कहते हैं हम कि missile जो होता है या प्रक्षेपास्त्र होता है, इसको कहते हैं प्रक्षेपास्त्र। प्रक्षेपास्त्र, प्रक्षेपास्त्र मतलब सेम वही चीज। Missile जो होते हैं एक प्रकार के अस्त्र होते हैं, अस्त्र होते हैं जिसको कि प्रक्षेपित करके, जिसको किसी मशीन से, चाहे वो लैंड, जैसे मैंने बताया अभी हर्ष को जवाब दिया कि क्या है, अस्त्र को किसी युक्ति के माध्यम से फेंका जाता है। तो ये जो missile है, missile एक प्रकार के अस्त्र ही होते हैं जिनको कि कुछ युक्तियों के माध्यम से फेंका जाएगा। कहां से? चाहे लैंड पे किसी, अ, बड़े किसी आर्टिलरी के माध्यम से इसको मतलब, अ, फायर किया जाए, या फिर किसी लॉन्च पैड के माध्यम से जो कि पानी के अंदर हो उससे फायर किया जाए, या फिर जहाजों में लगा करके, फाइटर जेट्स में लगा करके मारा जाए। क्लियर है what is missile? Missile सब लोग समझ गए कि missile क्या होते हैं। कई विधियों से missile को चला करके मारा जाता है। कहां कहां से? जमीन से, पानी के अंदर से, सबमरीन्स होती हैं उनके अंदर से, और उसके बाद से हमारे कुछ जो फाइटर प्लेन्स हैं उनमें लगाकर। वेरी गुड। अब देखो missile कई प्रकार के होते हैं। Missile का जो हम क्लासिफिकेशन करते हैं, missile का जो हम वर्गीकरण करते हैं, ये पिक्चर जो है वो दोनों ही हिंदी और इंग्लिश में होनी चाहिए थी, बट चूँकि पिक्चर है इसलिए इसका ट्रांसलेशन नहीं हुआ है। So it is only in English, तो इसलिए मैं हिंदी में लिख रहा हूँ। तो अगर हम देखेंगे कि, अ, Classification of missiles, what are the types of missile, कितने प्रकार की होती है मिसाइलें। हाँ, सी से, sea to earth, earth to earth and land to earth, या फिर ऐसा भी हो सकता है earth to sea, air to, भाई कहीं कहीं से कहीं मारा जा सकता है। क्लियर? तो अब इसके वर्गीकरण को हम देखेंगे, मतलब कि प्रक्षेपास्त्रों के वर्गीकरण, प्रक्षेपास्त्रों के वर्गीकरण को हम देखते हैं। वर्गीकरण, भाई प्रक्षेपास्त्रों को कई हिसाब से वर्गीकृत किया जा सकता है। Land to land, land to air, air to land, कुछ भी हो सकता है। बेसिकली इसको हम अभी जानेंगे लॉन्च मोड कौन-कौन से हैं, यहाँ पे सब आपके सामने लिखा है। क्लियर है? तो हम देखेंगे what are the Classification of missiles. आपको बता दिया कि मिसाइल क्या होते हैं। मिसाइल एक प्रकार के अस्त्र होते हैं जिनको कि फेंक करके मारा जाता है। फेंक करके मारने में कोई भी माध्यम हो सकता है, कोई भी मशीनरी हो सकती है। जैसे मैंने बताया था धनुष, धनुष एक मशीन है, उस पे बाण आप चलाते हैं। Bow is a machine, you put the arrows over it, there after you launch. उसके बाद से आप क्या करते हैं, धनुष को ऐसे प्रत्यंचा को खींचते हैं, धनुष डोरी छोड़ देते हैं। क्लियर? सो वो एक प्रकार का क्या हो गया, अस्त्र हो गया, एक प्रकार का मिसाइल ही हुआ वो। ठीक है, तो इन्हीं प्रक्षेपास्त्रों के वर्गीकरण को हम पढ़ेंगे। अभी नए डिजाइन में भी किस प्रकार के प्रक्षेपास्त्र हैं। हाँ हाँ, I will tell that in English also. What are, what are astra, what are the missiles? So missiles are those which can be launched and can be thrown from a distance. It may be from a mechanical system. I told you that the example, it may be the bow. If you put the arrow over it, you pull the string and it will shoot. It will go a very long distance. So anything which can be shoot from a long distance is called astra. And here we get the definition of the missiles. Clear है? Okay, बिल्कुल. <laughs> Former Hindi, later English. Right. ठीक है, अब देखो <clears throat> टाइप। अब इन मिसाइलों को अलग-अलग प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। What are the classifications? So इसके अलग-अलग कौन से प्रकार हैं, तो देखो कितने हिसाब से इसको बांटा जा सकता है। पहला जो बांटना है उसको हम कहते हैं प्रकार के हिसाब से, टाइप के हिसाब से।
लॉन्च मोड के हिसाब से, मतलब किस जगह से, किस जगह से इसको लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है, नहीं, लॉन्च करने के तरीके के हिसाब से या फिर चलाने के, चलाने के तरीके के हिसाब से। लॉन्च मतलब चलाना, तरीके के प्रकार से, हाँ, तरीके के हिसाब से, चलाने के तरीके से लिखो, ठीक है, ओके। दूसरा रेंज, रेंज मतलब वो कितनी दूरी तक मार कर सकता है, up to how long it can hit. कुछ कुछ मिसाइलें हैं जो 5000 किलोमीटर तक जाकर के मार कर सकती हैं, 5000 किलोमीटर, सोच लो, 5000 kilometre is not a very short distance, हालत खराब हो जाएगी। पाकिस्तान भी 5000 नहीं है, चीन में भी, चीन के हम बहुत अंदर तक मार सकते हैं दिल्ली से, राइट, बहुत ही अग-, अंदर तक मार सकते हैं, तो उसको बोलते हैं रेंज। हाँ, इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब यहाँ से अगर हम मारेंगे तो इस कॉन्टिनेंट के बाहर अफ्रीका में मार सकते हैं, हम अमेरिका में मार सकते हैं, हम यूरोप में मार सकते हैं, ठीक है। तो रेंज यानी कि मारक, मारक क्षमता, रेंज का मतलब होता है मारक क्षमता के आधार पर। फिर जो तीसरा है प्रोपल्शन। प्रोपल्शन किसको पता है? How many of you know about the propulsion? Propulsion किसको पता है? गाड़ी वाड़ी, स्कूटी कौन चलाता है? हर्षी, सालू, कांति सिंह, किसी के पास स्कूटी स्कूटी है आप लोगों के पास? You girls might be using it. Anshika, Arjun, आपके पास मोटरसाइकिल, स्कूटी, कार किसी के पास? बोलिए। मारक क्षमता, हाँ, मारक क्षमता कितनी दूर तक मार सकता है? ओके, सालू के पास है, वेरी गुड। हाँ ठीक है। तो अगर आपके पास है, ठीक है, ड्राइविंग करने नहीं आती, कोई बात नहीं, मुझे भी नहीं आती थी, बट मैंने जब चलाना शुरू किया तो सीख गया, राइट, ओके, कोई बात नहीं। हर्ष, हर्ष आप ड्राइव करते हैं? इनफैक्ट जो 18 से कम के हैं उनको नहीं ड्राइव करना चाहिए, और I hope कि आप सभी लोग मोर देन 18 हैं। हर्ष, अच्छा, आप ड्राइव करते हैं। अगर आप ड्राइव करते हैं तो what do you mean by propulsion? Propulsion से क्या समझते हैं? कोई भी प्रोपल्शन से क्या समझते हैं?
देखिए बाइक ही, बाइक हर एक चीज में प्रोपल्शन होता है। देखो मोटरसाइकिल चलाते हैं, स्कूटी चलाते हैं, मेरे पास भी है, एक बुलेट है, एक कार है, ठीक है। तो मैं गाड़ी जब चलाता हूं, हाँ एनर्जी सोर्स नहीं, अभी देखो सुनो, कोई भी गाड़ी चलाओगे कैसे चलेगी, इट नीड सम एनर्जी। तो आजकल की गाड़ियों में जो हम चलाते हैं वो मैकेनिकल, मैकेनिकल एनर्जी पे चलती हैं, लेकिन उन गाड़ियों को वो एनर्जी कहां से मिलती है? तो हर एक गाड़ियों में इंजन होता है। क्या होता है? हर एक गाड़ियों में इंजन होता है। क्लियर? कांति सिंह, इंजन होता है? बताइए। अर्जुन, गाड़ियों में इंजन होता है? हर्षी मिश्रा, कांति सिंह सालू, गाड़ियों में इंजन होता है? इंजन ही मेन है, क्योंकि इंजन ही, इंजन ही गाड़ी को क्या आगे की तरफ ले जाता है। तो प्रोपल्शन जो शब्द बना है वो आगे की तरफ ले जाने से, आगे की तरफ प्रोपेल करने से बना है। क्लियर? तो प्रोपल्शन का क्या मतलब होता है कि भाई जो इंजन है यहां पे मिसाइल के अंदर या गाड़ी के अंदर, उसमें किस प्रकार का तेल, मतलब किस प्रकार का क्या पड़ रहा है। तो देखो कुछ गाड़ियों में क्या पड़ता है, पेट्रोल पड़ता है, कुछ गाड़ियों में इंज-, अ, कुछ गाड़ियों में डीजल पड़ता है। तो ये सब क्या हो गए, सारे के सारे लिक्विड फ्यूल का यूज करते हैं। ठीक है, इसका मतलब यह है मेन प्रोपल्शन हम कहें तो it is related to the engine. और जब प्रोपल्शन कहीं पे हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, जब प्रोपल्शन हम यूज कर रहे हैं तो बस आपको यह बता देना है कि ये जो प्रोपल्शन है उसमें किस प्रकार का ईंधन, what type of fuel is being used. Clear है? सब लोग बात समझ रहे हैं? यानी कि अगर मिसाइलों की प्रोपल्शन की बात करें तो किसी किसी में जो ईंधन लगेगा वो सॉलिड प्रोपल्शन लगेगा। ठीक है, तो अगर सीधा सीधा क्वेश्चन पूछूं कि आपकी बाइक, आपकी स्कूटी में किस प्रकार का प्रोपल्शन है, तो आप क्या कहोगे? लिक्विड प्रोपल्शन है। प्रोपल्शन का मीन्स हुआ इंजन। सुनो, प्रोपल्शन का मतलब हुआ है one which can facilitate, but अगर हम प्रोपल्शन टाइप की बात कर रहे हैं तो the engine which runs on petrol, the engine which runs on the, the engine which runs on gas, the engine which runs on solid fuel. Clear Harsh?
यहां पे प्रोपल्सन मतलब one which can make your make your vehicle move forward, that means the engine. लेकिन जब यहां पे हम इस संदर्भ में बात करेंगे, when I am talking in the context here, तो वहां पे ये जो हमारा इंजन है, what type of fuel it is using, clear है? हाँ, कौन सा इंजन किस फ्यूल से चलेगा, ये मतलब हुआ। हर्षी वेरी गुड, समझ रहे हैं? तो आपकी गाड़ियां आप मुझे बताओ कि कौन से फ्यूल से चलती हैं, सब लोग बताइए। लिक्विड फ्यूल से चलती हैं, लिक्विड प्रोपल्सन है, क्लियर है? लिक्विड प्रोपल्सन है, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम मिसाइलों की बात करेंगे, हाँ लिक्विड फ्यूल, लिक्विड फ्यूल, कुछ कारें ऐसी भी होती हैं जिनके, जिनके अंदर गैस से चलती हैं, आपने देखा होगा कुछ कारें गैस से चलती हैं, क्लियर? कुछ कारें गैस से भी चलती हैं, गैस से, उसमें आपका जो नॉर्मल सिलेंडर लग जाता है, या दिल्ली वगैरह से कोई रहने वाला है तो वहां पे एक स्पेशल कौन सी होती है, नेचुरल गैस जो गाड़ियों में डालते हैं, उससे भी चलती है, clear? CNG, CNG very good. तो सीएनजी में पूछूं कि कौन सा, कौन सा प्रोपल्सन है, तो आप बोलोगे कि सीएनजी में गैस प्रोपल्सन है। बाइक में आपके कौन सा प्रोपल्सन है, तो आप बोलोगे लिक्विड प्रोपल्सन है, क्लियर है? कंप्रेस नेचुरल गैस, हाँ, सोलर भी है, हाइब्रिड है, वेरी गुड, सब लोग प्रोपल्सन समझ गए हैं। यानी कि propulsion, if, if I am talking about the propulsion, what I mean here, I means fuel, what type of fuel is being used in the engine, ठीक है। तो हम लिखेंगे प्रोपल्सन का मतलब कि इसके इंजन में, इंजन में प्रयुक्त ईंधन का प्रकार। प्रोपल्सन का मतलब क्या हुआ? इंजन में प्रयुक्त ईंधन का प्रकार, क्लियर है? And lastly guidance system. Guidance system किस प्रकार का गाइडेंस सिस्टम है? गाइडेंस सिस्टम से क्या समझते हैं आप? देखना, यूजुअली मैंने तो because of my service I have done, मतलब हमने फायरिंग वायरिंग करी है बाहर में भी, बिहार से हैं तो वहां पे <laughs> राइट, घर वर से ऐसे थे कि वहां पे भी कभी-कभी बंदूकें मिल जाती थी, तो हम लोग ने फायर किया है। अच्छा, तो आपने अगर कभी फायर वायर किया है, अगर कभी मेले में गए हो या घर पे बंदूक हो, तो आपने कभी फायर किया होगा, तो आप कैसे टारगेट पे कैसे मारते हो? भाई बंदूक ली, कंधे से लगाया और आंख से निशाना लगा रहे हैं, नहीं, आंख से निशाना लगाते हो, गोली को कैसे गाइड करोगे? सिर्फ देख के, सिर्फ देखते हो भाई आगे वाले जो फ्रंट साइड से पीछे वाला बैक साइड को मिलाया, डॉट से मिलाया, फिर टारगेट के सामने मिलाया, उसके बाद ट्रिगर को दबा दिया, ऐसे फायर करते हैं, ठीक है। गाइडेंस सिस्टम का मतलब है, अच्छा यूएस के सोल्जर्स कैसे फायर करते हैं भाई? यूएस के सोल्जर अगर उनके पास बंदूकों में लेजर होती है, ठीक है, फट से ऐसे ये गन को करेंगे, आपके सिर पे एक रेड डॉट दिखाई देगा, रेड डॉट पे गोली मार देंगे, राइट? रेड डॉट पे क्यों अर्जुन? रेड डॉट दिखाई देगा, रेड डॉट दिखाई देगा, रेड डॉट पे गोली मार देंगे, मूवी में देखा है। तो वो जो, हाँ, तो ऐसे हथियार जिसमें हम क्या करते हैं, हम आंखों से देख के मारते हैं, तो ये कंप्लीटली हमारे क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है कि हमारा एम कितना अच्छा है। हाँ, जब गोली फायरिंग की जाती है तो हम कितने मतलब पेशेंस में हैं, गुस्से में फायरिंग नहीं करना है, नहीं तो मारना किसी और का है, मार दोगे अपने में से, ठीक है। तो इसलिए जो गाइडेंस सिस्टम क्या होता है कि जब आपने missile को लॉन्च किया या गोली को मारा तो किस तरह से आप निशाना लगा रहे हैं, राइट। तो मैंने बताया कि भाई बंदूक तो हम लोग चलाते हैं, सिर्फ देख के मारते हैं, लेकिन यूएस वाले कैसे यूज करते हैं? लेजर गाइडेंस होता है। बस उन्होंने ऐसे बंदूक को किया, डॉट दिखेगा यहां पे, रेड कलर की डॉट दिखेगी, ट्रिगर दबाया, आदमी खत्म, वहीं पे टट खत्म। तो इस तरह से जो missile होता है भाई, missile, हाँ बिल्कुल ओनली UPSC, राइट। तो देखो, तो अब मेरा ये कहने का मतलब है कि अब बताओ कि अगर खाली हम लाइन ऑफ साइट देख करके, देख करके जब फायर कर रहे हैं, सोचिए सिर्फ जब हम देख करके फायर कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? अगर हमारे पास इंटरकॉन्टिनेंटल missile है जो 5000 किलोमीटर तक मारती है, अब 5000 किलोमीटर कौन से किस चीज से देखोगे? अर्जुन, हर्ष, सालू, कांति सिंह, हर्षी, अंशिका, हाँ जीपीएस भी होता है। जीपीएस तो ये किसी भी गन में फिट किया जा सकता है। हमारे यहां पे भी कई सारे लेजर्स वगैरह आ गए हैं। हाँ नहीं, आप 5000 किलोमीटर तक लाइन ऑफ साइट से नहीं फायर कर सकते ना, लाइन ऑफ साइट से फायर नहीं कर सकते, और लाइन ऑफ साइट से में सिर्फ आप लेजर से ही फाइट कर सकते हो, बीम होंगी, लेजर होंगी, राइट। तो इस प्रकार से मतलब missile किस प्रकार जाके मार रही है, निशाना किस तरीके से लगा रही है। हाँ निशाना किस प्रकार से लगा रही है उसको बोलते हैं गाइडेंस सिस्टम। अब देखो, मान लो यहाँ से चाइना में, चाइना के अगर बीजिंग, बीजिंग शहर में हमें missile मारना है तो हमको क्या करना पड़ेगा? चाइना में जहाँ पे वो missile मारना है उसका क्या चाहिए? उसके कोऑर्डिनेट्स चाहिए। क्या चाहिए भाई? कोऑर्डिनेट्स चाहिए। हमने अपने missile में यहाँ पे वो कोऑर्डिनेट्स डाल दिए। कोऑर्डिनेट्स मान लो चाइना का एक एग्जांपल देते,
गलज्जलप्रवाहपावितस्थले कलेवलम्ब्य।
मेघा क्लास चल रहा है अभी बेटू, क्लास चल रहा है। तो अगर हमें बीजिंग में, मान लो बीजिंग में क्ला-, बीजिंग में, बीजिंग में missile मारनी है तो बीजिंग का हमें कोऑर्डिनेट्स चाहिए। कोऑर्डिनेट्स एकदम उस पिन पॉइंट जगह का। आजकल बस मोबाइल लेकर के आप जाओ, आप कहीं पे मोबाइल लेके जाओ, जीपीएस ऑन करो, वहाँ का कोऑर्डिनेट एकदम बता देगा। वो कोऑर्डिनेट बस आपको ट्रांसफर करना है india में, कोऑर्डिनेट्स वो india में ट्रांसफर करना है, वही कोऑर्डिनेट्स हम अपने missile के अंदर डायल कर देंगे। मिसाइलों में जीपीएस होता है। अब हमारा missile यहाँ से फायर करेंगे, राइट, और वो बिल्कुल ही जो हमारे यहाँ पे बैलिस्टिक missile हैं, हाँ, लोकेशन एकदम पिन टाइप कर देंगे, पिन। तो पिन क्या होता है? जीपीएस कोऑर्डिनेट्स। जैसे जीपीएस होता है ना, इतने डिग्री नॉर्थ, इतने डिग्री साउथ, क्लियर। मान लो कि अगर चाइना की बात करें तो कुछ डिग्री ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, तो मान लो कि अगर हम कह देते हैं कि भाई, आ, कितने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है चाइना का, राइट, तो मान लो कि अगर यहाँ पे कह दिया वन थर्टी, थर्टी डिग्री, नहीं नहीं वन थर्टी डिग्री नॉर्थ क्या, <laughs> ये तो नॉर्थ मतलब ऊपर हो गया ना। तो आप मान लो हम कितना रखे, हम लिख रहे हैं कि, अ, एट्टी डिग्री नॉर्थ और हम लिख रहे हैं one thirty degree east, clear. eighty degree north, one thirty degree east हमने अपने missile में डाला और missile में डाल करके क्या किया कि यहाँ से एक बार बटन दबाया, हमारा missile इस पूरे एटमॉस्फेयर के बाहर निकल जाएगा। जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं एटमॉस्फेयर के बाहर निकल जाएँगे और ठीक उसी जगह पे जहाँ पे 80 डिग्री नॉर्थ और 130 डिग्री ईस्ट लिखा हुआ है, जहाँ पे कैलकुलेट मोबाइल से आपके दिखाया था जीपीएस, ठीक वहीं पे missile गिरेगा। समझ रहे हो आप?
दिशा दि, हाँ, गाइडेंस सिस्टम का मतलब कि वो उसको गाइड करके ले जा रहा है। क्लियर? तो आजकल इनको दिशा देने की जरूरत नहीं है, यहां पे बिल्कुल आप दिशा ही दे रहे हो, बट आपको बता रहे हो कि कैसे ये जाएगा, कैसे मारेगा, हिट करेगा। क्लियर? इसीलिए आप देखते होगे कि कभी किसी डिफेंस की जगह पे जाओगे सालू, अगर आप कभी डिफेंस के किसी एरिया में जाओगे तो आपको मना किया जाता है, मना किया जाता है भाई कि मोबाइल, मल्टीमीडिया मोबाइल ना ले जाएं, मल्टीमीडिया मोबाइल ना ले जाएं, क्योंकि हमें आपकी, मतलब आपके बारे में नहीं पता है कि आप क्या करेंगे। आप बस जीपीएस ऑन करके वहां से लोकेशन भेज दोगे, जैसे व्हाट्सएप पे आप लोकेशन भेज देते हो तो वैसे बस लोकेशन भेज दोगे किसी को, यहां से चीन को, और चीन उस लोकेशन को डालेगा और वहां से missile दबाएगा, सीधे आकर के आर्मी स्टेशन में, एयरफोर्स स्टेशन में, नेवल बेस में आके गिरेगा। क्लियर है? और इसीलिए कभी भी आप डिफेंस एरिया में जाते हैं तो आपका मोबाइल क्या करवा लिया जाता है, वहीं पे गेट पे जमा हो जाएगा स्विच ऑफ करके, राइट? तो इसलिए अगर कभी भी आपसे कहा जाए नहीं दीप्ति हम नहीं ले जाते हैं, हम छोटा सा मोबाइल लेके जाते हैं जिसके अंदर जीपीएस नहीं होता, समझ रहे हो ना? तो what is guidance system? Guidance system मतलब कि उस प्रक्षेपास्त्र को दिशा कैसे दिया जा रहा है, प्रक्षेपास्त्र को निशाने पर लगने के लिए, निशाने पर लगने के लिए, निशाने पर लगने के लिए दिशा किस प्रकार दी जा रही है, किस प्रकार दी जा रही है, यह हो गया गाइडेंस सिस्टम। बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, मेरे पास भी, मेरे पास भी ये अलग से फोन मिला हुआ है, राइट? मामा जी को भी आपके ऐसे ही फोन मिला होगा, ये सर्विस ने ये फोन दे रखा है और ये इसमें सिम बिल्कुल मतलब सर्विस का ही होता है, राइट दीप्ति? सेम फोन मेरे पास भी है, ऐसा ही फोन रहता है। क्लियर?
बिल्कुल। तो इस तरह से आप लोग समझ गए कि अगर हम क्लासिफाई करें missile को किस किस प्रकार से क्लासिफाई कर रहे हैं, so you can very well say कि सर डिफरेंट डिफरेंट टाइप हैं इसको क्लासिफाई करने के। कौन कौन से टाइप हैं? एक तो उनके प्रकार के हिसाब से, the second is launch mode के हिसाब से, कैसे शूट किया जा रहा है, कहां से शूट किया जा रहा है, रेंज कितनी दूरी तक मार कर सकता है, प्लस तीसरा इंजन में प्रयुक्त ईंधन के प्रकार के हिसाब से, ठीक है। और अंत में गाइडेंस सिस्टम, मतलब कि प्रक्षेपास्त्र को निशाने पर लगने के लिए दिशा किस प्रकार दी जा रही है, राइट। Hinglish वाले तो समझ रहे हैं आराम से, बताइए हर्ष एंड, uh, कांति, आयुष, आप लोग, uh, आयुष बोल रहा हूं, उम, अर्जुन, आप लोग ये अच्छे तरीके से समझ रहे हो कि, कि Hinglish में गाइडेंस सिस्टम का मतलब हुआ, ठीक है, ओके। अब देखो <clears throat> type के हिसाब से कौन-कौन से प्रकार होते हैं। टाइप के हिसाब से दो प्रकार होते हैं, one is cruise missile, second is ballistic missile. अभी हम जानेंगे दोनों क्या होते हैं, बड़े बड़े आराम से मैं बताऊंगा। चलाने के बिल्कुल बिल्कुल, तो सालू यही मैं बोल रहा हूं कि नहीं नहीं, मैं, आ, आ, आपके जगह पे पहले एक आयुष, आयुष भी मतलब देखते थे, अब पता नहीं उनकी तबीयत खराब है या क्या है, right, he is also in the group, तो, अ, वो देखते थे, तो इसलिए मेरे मुंह से निकल गया। <laughs> चलो वन मिनट। <clears throat> देखो, अ, जो सालू ने लिखा, कुछ लोग इंफॉर्मेशन लीक करते हैं, इंफॉर्मेशन यही लोग तो करते हैं लीक। वो सिर्फ डिफेंस के पास वाले एरिया में जाएंगे, वहां से मोबाइल से लोकेशन भेज देंगे। दुश्मन को तो आपके मोबाइल का लोकेशन ही चाहिए भाई कि आप अंदर में गए हैं किसी ऐसे जगह पे जहां पे फाइटर एयरक्राफ्ट्स खड़े हैं और वहां से आपने लोकेशन भेज दी, लोकेशन भेज दी, अब उसके पास वो लोकेशन परमानेंट रहेगा, जब भी उसको बस एक बटन दबाना है वो लोकेशन टाइप करना है। क्लियर है? इसलिए प्लीज अगर कभी भी डिफेंस में जाने का मौका मिले तो आप खुद ही एक जिम्मेदार नागरिक की तरह, आप नहीं भी भेजोगे तो कई सारे जो चाइनीज मोबाइल हैं वो ऑटोमेटिकली, आपने देखा, ऑटोमेटिकली अपनी, अपनी लोकेशन भेजते रहते हैं। ठीक है, ओके। अच्छा, कोरोना होगा, ओके सालू, चलो ठीक है। तो आप देखिए, अब हम बात करेंगे कि भाई टाइप के आधार पे दो टाइप हैं।
टाइप के आधार पे दो टाइप हैं, एक हो गया क्रूज Missile. हाँ, इंडियन मोबाइल यूज किया जाता है, कुछ भी यूज करना है जो जिसमें जीपीएस वगैरह ना हो, राइट। क्रूज Missile, दूसरा है बैलिस्टिक Missile. मैं दोनों को बताऊंगा भाई, इनको क्रूज Missile बैलिस्टिक Missile ही कहेंगे, Missile को प्रक्षेपास्त्र कहेंगे, बट हिंदी में भी आप इसको Missile ही लिखना, हिंदी में भी प्रक्षेपास्त्र की जगह Missile ही लिखना, सबको समझ में आएगा, आपको खुद में समझ में आएगा। अच्छा हर्ष, कोरोना है, चलो तो फिर ज्यादा ज्यादा अपने को वो मतलब नहीं, बहुत ही ज्यादा वीकनेस नहीं लेनी है, राइट। सो देखो, सो क्रूज Missile और बैलिस्टिक Missile की हम बात कर रहे हैं यहां पे, अभी हम जानेंगे क्या होता है। दूसरा, लॉन्च मोड के हिसाब से defence के नियर भी रेजिडेंशियल एरिया होते हैं। ओके, टेस्ट एंड स्मेल गया। टेस्ट एंड स्मेल तो मेरा कई साल से गया हुआ है, मुझे कुछ नहीं महकता है, <laughs> राइट। सो लॉन्च मोड के हिसाब से surface to surface missile, surface to surface missile यानी कि हम कहते हैं इसको सतह से सतह पर मार करने वाले। देखो, ऐसे Missile जो सतह से सतह पर मार करें, कुछ आर्टिलरी में उन मिसाइलों को भरा जाएगा और जमीन से ही मार करेंगे, जमीन से मारेंगे, फिर हवा में उड़ते हुए फिर जमीन पे जाके मारेगा, तो इसको बोलेंगे सतह से सतह पर मार करने वाले। क्लियर है? लॉन्च मोड के हिसाब से, चलाने के तरीके के हिसाब से, सतह से सतह पर। सालू, कांति सिंह, हर्षी, जय, हर्ष, कांति, सब लोग बताइए, अर्जुन, अंशिका, हाँ। तो सतह से सतह पे मार करना है। फिर surface to air missile, surface to air missile का मतलब है कि सतह से हवा में मार करने वाला, सतह से हवा में मार करने वाला भाई। क्लियर? क्या आ, क्या मैंने नहीं बताया? कांति, कांति सिंह, defence के नियर भी रेजिडेंशियल एरिया होते हैं, ऑफ कोर्स होते हैं, हंड्रेड परसेंट होते हैं, हंड्रेड परसेंट रेजिडेंशियल एरिया होते हैं। बट अगर आप उस रेजिडेंशियल एरिया से मुझे, मुझे जो है मुझे अंदर ही मिलना चाहिए था, बट चूंकि मैं बाहर रहता हूं इसलिए अभी आप लोगों को टाइम दे पा रहा हूं, राइट। तो सतह से हवा में मार करने वाले, और वहां से भी आपका पूछना यह है कि सर वहां से भी तो लोग लोकेशन भेजते हैं, वहां से लोकेशन भेजेंगे, इसीलिए जो भी उसके अंदर लोग रहते हैं, defence की फैमिलीज रहती हैं, उनको सेंसिटाइज किया जाता है, उनको बताया जाता है कि आपको मोबाइल पे लोकेशन कम ऑन करके रखनी है, जरूरत पड़े तब ऑन करके रखनी है।
हाँ वही वही मैं आपको बता दिया। इसीलिए फैमिलीज को सेंसिटाइज किया जाता है कि इसीलिए डिफेंस के डिफेंस के वाले एरिए में भी, रेजिडेंशियल एरिया में भी लोगों को मना किया जाता है कि भाई लोकेशन किसी को ना भेजें, राइट। और हम ऐसा विश्वास करते हैं कि जो हमारी फैमिलीज हैं वो इन चीजों को समझती हैं, बाकी विश्वास के ऊपर है। देखो देन सतह से हवा में मार करने वाले, मान लो कि किसी आर्टिलरी में लगाया और ऊपर से मिस, नीचे से मिसाइल को मारा, ऊपर हवाई जहाज को मार दिया, किसी दुश्मन के फाइटर जेट को मार दिया, राइट, दुश्मन के फाइटर जेट को मार दिया, तो उसको हम कहेंगे सतह से हवा में मार करने वाले। फिर आया surface coast to sea missile, मतलब कि सरफेस से हमने मारा और कहां पे मार दिया, सरफेस से हमने मारा और समुद्र के पानी के अंदर मार दिया, ठीक है। तो हम यहां पे लिखेंगे सतह यानी कि तट के पास से समुद्र में मार करने वाले, समुद्र में मार करने वाले, हाँ, इसको हम कहेंगे लैंड टू सी। फिर एयर टू एयर मिसाइल, हमारा जो सुखोई एयरक्राफ्ट है, हमारा जगुआर है, सुखोई है, जो भी फाइटर्स हैं, फाइटर्स में भी मिसाइल लग जाएंगे, सुखोई में ब्रह्मोस लग जाता है, ठीक। तो यहां से ब्रह्मोस मारेंगे, फिर हवा में दुश्मन के किसी एयरक्राफ्ट को मार देंगे, ठीक है। हवा से हवा में मार करने वाले, जहाज से एक जहाज में फिट होगा, दुश्मन के जहाज को मार दिया जाएगा मिसाइल से, तो इसको हम कहेंगे हवा से हवा में मार करने वाले, हवा से हवा में मार करने वाला। फिर अंतिम है, फिर पांचवा है एयर टू सरफेस मिसाइल। अब हमारा अगर सुखोई के अंदर वो ब्रह्मोस वगैरह लगा है, दुश्मन के एरिया में गया और ऊपर से मारा, नीचे पूरे सिटी को तबाह कर दिया, तो क्या होगा उसको, उसको हम कहेंगे हवा से सतह पे मार करने वाला, हवा से सतह पर मार करने वाला, एयर टू लैंड, बिल्कुल एयर टू सरफेस। फिर सी टू सी मिसाइल, अब हमारी नेवी है, नेवी में कुछ सबमरीन्स हैं जो पानी के अंदर रहती हैं, या कुछ जो है हमारे पानी के अंदर बड़े-बड़े युद्धपोत हैं, बड़े-बड़े नेवल शिप्स हैं, उनके ऊपर मिसाइल लगेगा, वहां से लॉन्च करेंगे, दुश्मन के दूसरे शिप के ऊपर या दूसरे सबमरीन को मार देगा, यानी कि पानी से पानी में मार कर रहा है, सी टू सी। क्लियर है? समुद्र से समुद्र में मार करने वाला।
समुद्र से समुद्र में मार करने वाला missile, ठीक है। दूसरा सी टू सरफेस। अब मान लो कि हमारा जहाज पहुँचते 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 कहां पर ये पहुंच गया, पाकिस्तान की सीमा के बाहर, पानी का जहाज और या सबमरीन जो पानी के नीचे पनडुब्बियां चलती हैं, तो वो पहुंच गई पाकिस्तान के पास और अंदर से ही missile मारा और पाकिस्तान के सिटी के अंदर जाकर के मार दिया, पाकिस्तान के सिटी में जाके मार दिया। यानी कि हम कहेंगे समुद्र से सतह पे मार करने वाला, सतह पर मार करने वाला। हाँ, और अंत में है anti tank missile. Anti tank missile, anti tank missile या यूजुअली किसी नॉर्मल जीप से या कई बार इसको कंधे से, राइट, टैंकों को, दुश्मन के टैंकों को जो सतह पे होते हैं तो उसको मारा जाता है। दुश्मन के टैंकों को बर्बाद करने के लिए, तहस नहस करने के लिए टैंक रोधी missile कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं टैंक रोधी। टैंक को ब्लास्ट करने के लिए, तहस नहस करने के लिए, तो इसको बोलते हैं टैंक रोधी missile. समझ गए? ओके। तो अभी मैंने बताया प्रकार आपको, मैं क्रूज missile और बैलिस्टिक missile दोनों समझाऊंगा, लेकिन यहां पे चलाने के तरीके के हिसाब से आपने जान लिए। फिर हम जानते हैं मारक क्षमता के हिसाब से। मारक क्षमता मतलब शॉर्ट रेंज missile. कुछ missile हैं जो कम दूरी तक मार करेंगे, तो हम लिखेंगे इसको शॉर्ट रेंज missile को कम दूरी के मारक क्षमता, कम दूरी की मारक क्षमता, मारक क्षमता। फिर मीडियम रेंज missile यानी कि मध्यम दूरी की मारक क्षमता, मध्यम दूरी की मारक क्षमता, ठीक है। फिर होता है intermediate, intermediate range ballistic missile. Tank का रेंज कम होता, हाँ टैंक का रेंज कम ही होता है हर्षी, टैंक का रेंज कम ही होता है। देखो intermediate, intermediate range ballistic missile यानी कि ये भी हमारी मध्यम, मध्यम दूरी की ही होती है।
इंटरमीडिएट को क्या बोलते हैं? चलो अंतर मध्यम होता है, बट इसको हम लिखें अंतर मध्यम, अंतर मध्यम, थोड़ा मध्यम से ज्यादा, अंतर मध्यम दूरी की मारक क्षमता का बैलिस्टिक Missile, क्षमता का Missile. फिर इंटरकॉन्टिनेंटल, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक Missile किसको कहेंगे? अंतर महाद्वीपीय। यहां से मारेंगे अमेरिका में जाकर के गिरेगा, india से मार दो तो अमेरिका में जाके गिरेगा, तो इसको हम कहते हैं अंतर महाद्वीपीय, अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक Missile. क्लियर है? अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक Missile. तो आपने जान लिया टाइप, प्रकार के हिसाब से। अभी मैं क्रूज और बैलिस्टिक दोनों बताऊंगा। लॉन्च मोड आपने अच्छे से जान लिया, रेंज, मारक क्षमता जो है वो आपने जान लिया। अब हम जानेंगे प्रोपल्शन के हिसाब से। प्रोपल्शन मैंने क्या बताया था कि जो उसमें इंजन प्रयुक्त हो रहा है उस Missile को, भाई Missile तो अपने आप से जाएगा नहीं, Missile को तो जब आप लॉन्च करोगे एक जगह से तो Missile भी उसके अंदर कुछ क्या होता है, उसके अंदर फ्यूल होता है जो जलता है तो Missile को आगे की तरफ ले जाता है। ठीक है, तो हम सीधी बात लिख सकते हैं कि उसके, उसमें प्रयुक्त जो ईंधन का प्रकार है उसके हिसाब से, एक मिनट।
यहाँ पे हमने एक्चुअली पावर कट हो गया है, क्लियर? पावर कट हो गया था तो इसलिए मैं सोचा कि भाई बाकी सारी चीजें बंद कर दें, नहीं तो मालूम चला बीच में ही कट जाएगा। चलो, तो हमने बताया कि भाई प्रयुक्त ईंधन का प्रकार, जो missile जाएगा उसमें भी कुछ फ्यूल होगा। अब वो जो फ्यूल होगा वो उसको उतने भाई 5000 किलोमीटर तक, ऐसा तो कोई चीज है ना कि यहां से फेंका 5000 किलोमीटर चला जाएगा। अब उस missile के अंदर भी कुछ फ्यूल होगा, कुछ इंजन होगा, वो इंजन के अंदर जब वो फ्यूल जलेगा, इंजन के अंदर, या हम लिख सकते हैं इंजन में, इंजन में प्रयुक्त ईंधन के प्रकार के हिसाब से, क्लियर है? तो फिर मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि भाई आपके पास मोटरसाइकिल है, आपके पास कार है, आपके पास स्कूटी है, किस प्रकार का, किस प्रकार का फ्यूल यूज होता है? आपने सबने क्या बताया? Liquid propulsion. वैसे ही मिसाइलों में कई प्रकार का प्रोपल्सन, कई प्रकार का फ्यूल यूज होता है। मिसाइलों के अंदर जो इंजन है उसमें कई प्रकार का फ्यूल यूज होता है। एक हो गया, उसको हम कहते हैं लिक्विड प्रोपल्शन। जैसे आपके में, जैसे आपकी जो, अ, स्कूटी है, आपके पास जो मोटरसाइकिल है, आपके पास जो कार है, सब लिक्विड लिक्विड प्रोपल्शन से चलती है। तो हम लिखेंगे द्रव ईंधन के प्रकार, द्रव ईंधन, द्रवीय ईंधन होता है उसमें, द्रवीय ईंधन। कुछ कुछ में सॉलिड प्रोपल्सन भी लगता है, सॉलिड प्रोपल्सन, ठीक है। तो उसको हम लिखेंगे ठोस ईंधन, ठोस ईंधन लगता है उसमें। फिर हम देखते हैं हाइब्रिड प्रोपल्सन। जैसे आपने देखा है कि कई सारे हमारे पास ऐसी कारें आ गई हैं कि या तो वो इलेक्ट्रिक से चलेंगी और फिर बीच में उसको शिफ्ट करके हम उसको किससे चला सकते हैं, इलेक्ट्रिक से चल सकती हैं, या फिर हम उसको डीजल या पेट्रोल से चला सकते हैं। मतलब वो हाइब्रिड हैं, दो चीजें हैं। क्लियर है? सब लोग इस बात को समझ पा रहे हैं? प्लीज बताइए कि सर हम, हम समझ रहे हैं। हाइब्रिड, हाइब्रिड मतलब अलग-अलग चीजें, मतलब कि हो सकता है कि इलेक्ट्रिसिटी हो, हो सकता है और एक आध चीजें हो, बिल्कुल सब लोग समझ रहे हैं। तो इसको हम लिख से लिखेंगे हाइब्रिड प्रोपल्सन के हिसाब से। वेरी गुड, सब लोग समझ रहे हैं। हाइब्रिड प्रोपल्सन मतलब कि कुछ भी दो चीजें जहां पे मिल जाएं, या तो गैस और फ्यूल, या तो इलेक्ट्रिसिटी एंड सोलर, या तो या तो फिर आपका सोलर प्लस फ्यूल, दो भी दो तीन चीजें डिफरेंट टाइप ऑफ फ्यूल एक साथ यूज हो, उसको हम हाइब्रिड इंजन कहेंगे। फिर तीसरा, तीसरा होता है रैमजेट। रैमजेट का मतलब क्या होता है? हाँ, रैमजेट का मतलब क्या होता है? रैमजेट जैसे जो हमारे जो भी फाइटर एयरक्राफ्ट उड़ते हैं उनमें फ्यूल तो जो पड़ता है, ध्यान दीजिएगा, उसमें जो फ्यूल पड़ता है वो फ्यूल तो भाई हमारे यहाँ पे जो भी फाइटर या जो भी एयरक्राफ्ट उड़ते हैं उसके अंदर पड़ता है, उसको हम कहते हैं एटीएफ। क्या बोलते हैं? Aviation, aviation, T for turbine और F for fuel, aviation turbine fuel कहते हैं उसको। क्लियर? यानी कि यह जो है लिक्विड होता है, लिक्विड होता है। अब देखो कई सारे ऐसे मिसाइल बन गए हैं कि वो हवा के अंदर जब उड़ेगा, हवा में जब उड़ेगा तो हवा से ही, हवा में जो ऑक्सीजन है उसको बर्न करने का काम करेगी, हवा से ही दूसरे एयर मॉलिक्यूल्स को, हाइड्रोजन को ले लेगा, हवा से हाइड्रोजन को ले लेगा और वो बर्न होगा। यानी कि उसके पास अपना फ्यूल तो थोड़ी देर के लिए था, अब उसकी स्पीड की वजह से उसने हवा से हाइड्रोजन को ड्रॉ किया और उसमें ऑलरेडी स्पार्क है ही, हाइड्रोजन ड्रॉ हो रही है और ऑक्सीजन भी हवा में है, मतलब हवा का ही प्रयोग कर रहा है वो ईंधन के रूप में। क्लियर है? बताइए एवरीबॉडी अंडरस्टैंडिंग कि रैमजेट क्या है? और उसी में एक एडवांस तरीका है स्क्रैमजेट, उसी में एक एडवांस तरीका है स्क्रैमजेट, ठीक है। और अंत में होता है क्रायोजेनिक फ्यूल, ऐसे फ्यूल जो कि काफी ठंडे होते हैं, ऐसे फ्यूल जो काफी ठंडे होते हैं, जैसे नाइट्रोजन का प्रयोग अगर आप कर रहे हैं, अगर आप इंजन में नाइट्रोजन का प्रयोग कर रहे हैं मिसाइल को प्रोपेल करने के लिए, अर्जुन, अर्जुन को पता होगा, Arjun you have seen a few race movies, कुछ ऐसी मूवी देखी है जिसमें रेस होता है, उसमें क्या होता है, नाइट्रस, जब ना गाड़ी को खूब तेज भगाना होता है तो क्या करते हैं, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन वाला हिस्सा इंगेज करते हैं। Have you seen it? Nitrogen बहुत ही ठंडी होती है, राइट? <laughs> हाँ, तो वहाँ पे जब वो इंगेज करते हैं गाड़ी में उस प्रकार से, तो उसको हम कहते हैं राइट, तो वो आप लोगों ने देखा होगा। तो कुछ मिसाइलों के अंदर वो क्रायोजेनिक या बहुत ही ठंडे गैसेस का प्रयोग किया जाता है ईंधन के रूप में। तो ये हो गए ईंधन में, इंजन में प्रयुक्त ईंधन के प्रकार के हिसाब से। और अंत में हम देखते हैं भाई गाइडेंस सिस्टम के हिसाब से। What are the guidance system? मतलब एक बार जब आपने missile को चलाया तो missile को मान लो कि अगर हमें बीजिंग में मारना है, हमें बीजिंग में या शंघाई में ले, ले जाके उस missile को मारना है, तो वो missile किस प्रकार से वहां पे निशाने पे कैसे लगेगा, निशाना पे लगने के लिए उसको दिशा कैसे दी जा रही है, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप है। एक होता है wire guidance, wire guidance, wire guidance के हिसाब से, यानी कि अगर यहां से लेकर के वहां तक अगर हमारे पास जैसे टेलीफोन वायर्ड होते हैं उस प्रकार, मतलब वो सिस्टम अगर हम यूज कर रहे हैं तब एक missile लॉन्च करने का ये तरीका है। दूसरा है कमांड गाइडेंस, हाँ बीजिंग उड़ा देंगे <laughs> ठीक है, हाँ वुहान में भी मारे तो। दूसरी है कमांड गाइडेंस। कमांड गाइडेंस का मतलब जो भी चीज आपने यहीं पे कमांड डाल दिया कि यहां से जाना है वहां पे मारना है। तीसरा, तीसरा है टेरेन कंपैरिजन गाइडेंस। उसमें क्या होगा कि उस जगह की फोटो खींची है अगर आपको फौज की जगह का, वायर से कनेक्ट रहते हैं, मतलब नहीं जहां पे, जहां पे मार अगर करना है, जहां पे निशाना मारना है वहां तक अगर वायर की कनेक्टिविटी है, missile वायर से नहीं कनेक्ट रहेगा, वो जगह जहां पे मार करनी है अगर यहां से वहां तक टेलीफोन की लाइन है तब मारा जा सकता है। क्लियर है हर्ष? फिर हम ज-, देखेंगे कमांड गाइडेंस। जो भी missile में एक बार हमने कमांड डाल दी कि यहां से जाओ वहां पे मारना, तो उसको बोलते हैं कमांड गाइडेंस। मान लो कि दुश्मन हमारे, दुश्मन हमारे यहां पे आया और दुश्मन के पास ये चीज नहीं मिली, भाई, आ, क्या नाम है, यहां से लोकेशन नहीं भेज पाया, लेकिन उसने क्या किया, उसने फोटो भेज दिए। यहां से क्या किया, किसी फौज की जगह का, या कोई मान लो कि भाई गोरखपुर में कुछ स्पेशल जगह है, जैसे गोरखनाथ टेम्पल एग्जाम्पल लो, तो मान लो इसके फोटो खींच के भेज दिए, उसकी लोकेशन नहीं भेज पाया, धीरे से फोटो कैमरे से फोटो खींची और फोटो खींच के फोटो भेज दिए, तो अब वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे मोबाइल के सिस्टम में वो फोटो डाल दी जाएगी। अब जो ये ये जो हमारा आ, आ, missile के सिस्टम में वो फोटो डाल दी गई, ये टेरेन कैसा दिखता है, ये हिस्सा कैसा दिखता है, वो डाल दिया गया। अब जब वो missile आएगा और इन जगहों पे अप्रोक्सीमेट लोकेशन पता है, अप्रोक्सीमेट लोकेशन उसमें डाल दी, टानगो के माध्यम से होगा, क्या होगा? हाँ हाँ, वाय, वायर वाला तो तरंगियों के माध्यम से हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन यहाँ पे तरंगे वो उतनी ही दूर पे हैं, तरंगे वो उतनी ही दूर पे हैं जहाँ तक वो वायर बिछा हुआ है, राइट हर्षी? मान लो अगर यहाँ से पाकिस्तान में हमारी टेलीफोनिक सुविधा है और ये, आ, आराम से वो वायर गाइडेंस missile हो सकता है। चलो दूसरा, टेरेन कंपैरिजन के हिसाब से, टेरेन कंपैरिजन मतलब कि गोरखपुर के एरिया का फोटो खींच के उसको भेज दिया। अब missile में गोरखपुर में मार देंगे, लेकिन गोरखपुर में कहाँ मारना है, तो ये missile जो है वो क्या करेगा, उसके पास ऑलरेडी एक फोटो है, तो फोटो से उन जगहों को मैच करता रहेगा। जैसे ही वो जगह उसके साथ मैच होगी, ठीक है, टेरेन का कंपैरिजन करेगा, उस क्षेत्र को कंपैरिजन करेगा, अच्छा ये जगह इस क्षेत्र से मिल रही है, वहाँ पे वो missile गिर जाएगा। सालू बिल्कुल बिल्कुल सही आ रहा है, मतलब ओके, हम्म, लोकेशन होल इंफॉर्मेशन है। फिर टेरेस्ट्रियल गाइडेंस, या मतलब ये ठीक वैसे ही प्रदेश का किस कौन आ, कौन से किस स्थल में मारना है उसके हिसाब से जाएगा। इनर्शिया गाइडेंस, इनर्शिया गाइडेंस क्या होती है? इनर्शिया गाइडेंस जैसे आप मान लो कि बंदूक में गोली, बंदूक के अंदर गोली जो पड़ती है वो भी एक प्रकार का missile ही समझो, एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ। तो इनर्शिया गाइडेंस क्या होती है? बंदूक के अंदर जो गोली पड़ी है उसमें केमिकल इनर्शिया है, जब आप जैसे ही उसको हिट करते हो तो क्या होगा, वो हिट करेगी, उसका केमिकल बर्न होगा और जितने दूर तक जाने के लिए उसमें स्पीड है उतने दूर तक वो जाके मारेगी, उसको बोलते हैं इनर्शिया गाइडेंस। वैसे ही बीम राइडर गाइडेंस, क्लियर है?
फिर बीम राइडर गाइडेंस, फिर वैसे जैसे मैं अभी लेजर का बता रहा था, देखो लेजर और बीम राइडर दोनों लगभग एक जैसी हैं, दोनों एक जैसी हैं, लेजर थोड़ा एडवांस हो गया, यानी कि अगर यहां से वहां तक, तो लेजर गाइडेंस कब हो सकता है? लेजर गाइडेंस तभी हो सकता है जबकि टारगेट जो है वो कैसे हो, टारगेट एकदम आमने सामने हो, यहां से वहां पे लेजर डाल दिया फिर फायर कर दिया। इनर्शिया को कहते हैं, इनर्शिया का मतलब हुआ जैसे मान लो हमने बताया कि एक अगर हम ले रहे हैं तीर, तो तीर भी हमारा, तीर भी हमारा एक प्रकार से जितनी ज्यादा रस्सी खींचेंगे, डोरी को जितनी ज्यादा खींचेंगे उतनी ही दूर जाएगा, उतनी ही इनर्शिया उसमें है। वैसे ही बंदूक की गोली, बंदूक की गोली में जितना स्टार्ट में उसके अंदर जितना बारूद भरा रहेगा कि भाई यह बारूद उस गोली को उतने दूर तक ले जा सकता है, तो ये जो दूर तक ले जाने के लिए उसका फ्यूल का प्रकार है प्लस कितना तेजी से खींचा जा रहा है, ये सारी चीजें इनर्शिया गाइडेंस हैं। हाँ, इनर्शिया में केमिकल यूज होगा, मैकेनिकल भी हो सकता है हर्ष, मैकेनिकल भी हो सकता है, बट यहां पे भाई मिसाइल है तो 100% केमिकल होगा। क्लियर है? हाँ। और फिर लेजर गाइडेंस, लेजर गाइडेंस मैंने बताया कि जब भी मान लो कि एक आर्टिलरी, एक तोप यहां पे है, एक टैंक यहां पे है, दूसरा टैंक वहां पे है, अब जमीन से जमीन पे मार करना है तो वहां से यहां से वहां तक लेजर डाल दिया, लेजर जहां पे गया और वहीं पे हमने फायर कर दिया, वो जाके वहां पे लग गया। मतलब कि लेजर गाइडेंस में लाइन ऑफ साइट दिखनी चाहिए। दो जहाज उड़ रहे हैं, दोनों ही जहाजों में मिसाइल है। अगर हमारे सुखोई ने, जिसमें ब्रह्मोस्त्र लग सकता है, अगर सुखोई ने किसी सामने वाले जहाज को अगर देख लिया और अगर ये मान लो जो भी मिसाइल लगा है इसमें लेजर गाइडेंस है, तो बस उस जहाज पे एक लेजर डालनी है, डॉट डालनी है और उस डॉट पे जहाज को उसको छोड़ देना है। क्लियर है? जहां लेजर दिखेगा वहां जाके मारेगा। और अंत में है रेडियो फ्रीक्वेंसी या जीपीएस गाइडेंस, जो मैंने बताया था। बीजिंग का, बीजिंग में जाइए, बीजिंग का सिर्फ वो लेकर के आओ, क्या बोलते हैं, लोकेशन भेज दो, लोकेशन जीपीएस में डाल देंगे। मिसाइल के अंदर भी जीपीएस लगा है, वो जीपीएस बस उसको पढ़ता हुआ जाएगा, उसी लोकेशन पे जाके मारेगा। क्लियर है? एवरीबॉडी अंडरस्टूड? आप सभी लोग इसको समझ गए? वेरी गुड। सभी बताइए कि भाई समझे नहीं समझे।
तो इस प्रकार से हम लोग अच्छे तरीके से समझ गए कि भाई ये क्या होते हैं। अब हम चलेंगे ये दो चीजों को बेहतर तरीके से जाने, क्रूज Missile क्या होती है और बैलिस्टिक Missile। बीम और लेजर में क्या डिफरेंस है? आ, हर्ष, ये बीम और लेजर जो है दोनों एक ही हैं। बीम की डिस्टेंस जो होती है कम होती है, एडवांस में लेजर आ गया है। Laser can be sent to the, मतलब उसकी थोड़ी डिस्टेंस ज्यादा हो सकती है, राइट? ओके, हर्षी ने कहा कि सर ये लोकेशन तो मैप से भी निकाली जा सकती है, बहुत ही अच्छा। लेकिन आप जान लीजिए हर्षी कि कभी भी, कभी भी जो ऐसी वल्नरेबल जगह हैं, मान लो कि कुछ स्पेशल जगह हैं, जैसे हमारे डीआरडीओ के ऑफिस, जैसे हमारे फौज में अगर मान लो एयरफोर्स में जाओगी, आर्मी में जाओगी, तो उसका मेन पॉइंट कहाँ पे है, कहाँ पे मारेंगे तो सबसे, तो इसीलिए आप पाओगी कभी भी मैप के अंदर वो स्पेशल जगह मार्क नहीं है, कोई भी कंट्री मार्क नहीं करती है, राइट हर्षी? लोकेशन में कभी भी ऐसी जगहों को मार्क नहीं किया जाता है, सिर्फ यह दिखा दिया जाएगा, सिर्फ यह दिखा दिया जाएगा कि भाई यहां पे एयरफोर्स स्टेशन है या हो सकता है। 100% जो पुलवामा अटैक हुआ था, ये हर एक जगह पे लोकेशन ही मायने रखती है। हम ही में से कुछ लोग फौज में कितना भी मना किया जाता है, हम लोग पक्का वहां पे लेके चले जाते हैं अपनी क्या चीज, हम सभी लोग वहां पे अपना मोबाइल ले जाते ही हैं, मानते नहीं हैं। तो ये जो चीज है हमारे लिए घातक है, नहीं ले जानी चाहिए। क्लियर है? चलो, हाँ, स्मार्टफोन, स्मार्टफोन स्विच ऑफ करिए, गेट पे जमा कीजिए, उसके बाद जाइए। I think अब हम चलते हैं भाई क्रूज मिसाइलों को जान लें। Cruise missile and ballistic missile, what are these? देखो, मिसाइलों के प्रकार के आधार पे, मिसाइलों के प्रकार के आधार पे दो प्रकार होते हैं, क्रूज मिसाइलें और बैलिस्टिक मिसाइलें। प्रक्षेपण के तरीके के आधार पे मैंने आपको बता दिया। अब सीधे हम आते हैं मिसाइलों के प्रकार। क्रूज मिसाइलें क्या होती हैं भाई? सबसे पहले हम जानेंगे क्रूज मिसाइलें। तो पहले हम देखते हैं इंग्लिश में, फिर देखेंगे हिंदी में।
पहले हम देखते हैं इंग्लिश में, फिर हम देखेंगे हिंदी में मिसाइलों के प्रकार। चलो, क्रूज मिसाइलें क्या हैं अब देखो, हमने बात करी ये। सबसे पहले मिसाइल टाइप्स, बिल्कुल बिल्कुल Hinglish फाइल यूज कर रहा हूं। <clears throat> तो यहां पे, यहां पे जो बात कही जा रही है मिसाइल टाइप में, वन मिनट ड्रॉ, ठीक है, मिसाइल टाइप पहला बात करेंगे हम cruise missile. What is cruise missile? Cruise missile are unmanned, self propelled guided missile which can carry large payload with high precision. This missile is guided entirely to the target under its own power. Cruise missile क्या होती है? क्रूज मिसाइल के अंदर खुद का प्रोपल्शन होता है, उसके अंदर जो भी ईंधन पड़ता है, सेल्फ प्रोपेल्ड, यानी कि इनके अंदर खुद का प्रोपल्शन होता है। एक मिनट, क्या होती है इनके अंदर? खुद का इंजन होता है, खुद का इंजन होता है, और ये और ये गाइडेड होती हैं, मतलब जहां से टारगेट में डाला गया है वहीं पे जाकर के ये मार करेगा, और ये गाइडेड होती हैं। क्लियर है? क्रूज मिसाइल आर अनमैंड, मिसाइलों के अंदर कोई भी, कोई भी आदमी बैठ के नहीं जाता, अनमैंड होती हैं। They can go by itself, unmanned, ठीक है, अनमैंड होती हैं, यानी कि मानव रहित होती हैं ये, मानव रहित। सेल्फ प्रोपेल्ड, खुद से, खुद से जाएंगी, खुद का इंजन होता है, खुद से गाइडेड होती हैं। Which can carry large payloads. और पेलोड क्या होता है? मान लो कि अगर दुश्मन के टारगेट पे उस मिसाइल को लगना है तो उस टारगेट के लिए कितना, एक हजार किलो, मान लो कि एक हजार किलो भार का हम वहां पे, अ, न्यूक्लियर बम डालना चाहते हैं या पांच सौ किलो भार का ले जाना चाहते हैं, तो वो जितना बॉम्ब होगा उसके अंदर, मिसाइलों के ऊपर हम क्या कर सकते हैं, जो वॉरहेड लगाते हैं, जो ये देखो, ये हो गया मिसाइल, ये हो गया Missile और सामने हो गया ये वॉरहेड। ध्यान दीजिए, हाँ बिल्कुल, ये हो गया Missile और ये हो गया हमारा इसका फिन हो गया जो कि हवा में इसको लेके जाता है, राइट। ये हो गया वारहेड, इसको बोलते हैं वारहेड, यानी कि यही जो है सामने से, और इसके अंदर इसका प्रोपल्शन, इसका अंदर इसका ईंधन भरा रहता है, इसके अंदर इसका ईंधन भरा रहता है, ईंधन, ईंधन भरा रहता है इसका। You get the fuel over here, fuel भरा रहता है। जो वॉरहेड होता है, यही वॉरहेड, इसमें कितना वजन का वॉरहेड लग सकता है। मान लो कि 500 किलो का लगा दिया, 500 केजी का लगाया, या 1000 केजी इसके अंदर जो भी हथियार लेके जा रहे हैं। मान लो कि यहां पे वॉरहेड चेंज करके हमने क्या न्यूक्लियर वॉरहेड लगा दिया कि भाई वहां पे एटम बॉम्ब हम लेके जा रहे हैं, वहां पे हाइड्रोजन बॉम्ब गिराने वाले हैं, तो इसका वजन कितना है। क्लियर है, सब लोग बात समझ रहे हैं? ये क्रूज Missile मानव रहित होते हैं, खुद का इंजन होता है, गाइडेड होते हैं, जहां पे कहा जाएगा वहीं मारेगा, और बहुत ज्यादा ज्यादा वजन ले जा सकते हैं, ज्यादा वहन क्षमता वाले होते हैं। यानी कि जो भी वॉरहेड युद्धक, युद्धक शीर्ष जो लेके जा रहे हैं, हाँ परमाणु बम जो युद्धक शीर्ष लेके जा रहे हैं उसका वजन कितना है। क्लियर? यहां पे नॉर्मल भी बारूद वाला भी लग सकता है और वहां पे एटम बॉम्ब वगैरह भी लग सकते हैं। क्लियर है? हाँ, परमाणु बम वगैरह भी लग सकते हैं। तो large payloads with high precision, plus इनकी जो प्रिसीजन होती है वो बहुत ही बहुत अच्छी होती है, यानी कि एक्यूरेसी, एक्यूरेसी, प्रिसीजन का मतलब होता है एक्यूरेसी। अब मान लो कि अगर ये पाकिस्तान का ये इस्लामाबाद है, अगर इस्लामाबाद के अंदर इसको मारना है, एक्यूरेसी का मतलब क्या हुआ? शुद्धता। ये मान लो इस्लामाबाद है, कहां? इस्लामाबाद, इस्लामाबाद, तो इस्लामाबाद यहां पे है। अगर इसका प्रिसीजन खराब है तो ये कहां पे, यहां पे न जाकर के यहां पे मार देगा। तो ये जो हमारे क्रूज Missile होते हैं, इनका प्रिसीजन जो होता है बिल्कुल ही सही है। ये Missile अगर इस्लामाबाद में है तो सीधे इस्लामाबाद में ही गिरेगा।
हाँ, 6 अगस्त 1945 को गिराया गया था हिरोशिमा पे, और 9 अगस्त को गिराया गया था नागासाकी पे। सालू, 6 अगस्त एंड 9 अगस्त 1945। हाँ, <laughs> सारे दुश्मन क्लास में ही खत्म हो जाएँगे। तो I hope कि ये चीजें आप लोग अच्छी तरीके से समझ पा रहे हैं। क्लियर? प्रिसीजन का मतलब होता है एक्यूरेसी। एक्यूरेसी मतलब निशाने पर मारने की क्षमता, ठीक है, सही निशाना, सही निशाना लगेगा इसका। क्लियर है? सही निशाना लगेगा, राइट। तो इसको हम बोलते हैं क्रूज Missile. तो क्रूज Missile क्या होती हैं? देखो, खुद का इंजन होगा, गाइडेड होंगी, राइट, भारी भारी ज्यादा वहन क्षमता ले जा सकती हैं और सही निशाने पे मारेंगी, ठीक है, और अपने टारगेट तक बिल्कुल खुद से गाइडेड होती हैं, खुद से गाइडेड होती हैं। ओके, तो फिर इसका अंतर क्या है? देखो, they are known for their low level flight. इसे हम इसके लो लेवल फ्लाइट पे जाते हैं। लो लेवल फ्लाइट क्या होती है भाई? मान लो <clears throat> कि आपने मूवीज में देखा है, मूवीज में, मूवीज में देखा है कि कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ जहाज बहुत नीचे उड़ते हैं दुश्मन के मार्ग में जाके। क्यों? क्योंकि आप कुछ, अ, अ, एक मूवी देखना, अगर हर्ष वगैरह तो नहीं, जो मूवी देखते हैं Arjun, I suggest you a movie, यह चीज समझ में आ जाएगी। टॉप गन, टॉप गन करके एक मूवी देखना, टॉम क्रूज की है। क्या है? टॉम क्रूज की एक मूवी है टॉप गन। हाँ, तो अगर कोई जहाज लो लेवल फ्लाइट पे जाता है तो क्या होता है कि सबसे पहला तो वो रडार से दूर रहेगा, दूसरा, दूसरा उसको हीट सीकिंग मिसाइलें जो होती हैं वो भी नहीं ढूंढ पाएँगी। एक होती है heat seeking missile. Heat seeking missile क्या होती है? एक बार उसको छोड़ेंगे तो उसको जहाँ पे भी, जहाँ पे भी सबसे ज्यादा हीट मिलेगी वहाँ पे जाके मारेगा। तो अगर कोई Missile हमारे यहाँ पे गिरने आ रहा है, कोई Missile हमारे यहाँ पे गिरने आ रहा है, तो हम क्या करेंगे? हमारे रडार पे सबसे पहले, अगर वो उसका लेवल ऊपर है तो हमारे लब-, हमारे रडार पे सबसे पहले दिख जाएगा। अगर कोई Missile, कोई भी जहाज लो लेवल पे एकदम नीचे से उड़ के आएगा तो हमारे रडार नहीं पकड़ पाएँगे, क्योंकि हमारे जो रडार हैं वो ऊपर ऊपर ही अपने बीम्स को छोड़ते हैं।
इसीलिए कोई भी जहाज हमारे दुश्मन की, दुश्मन का जहाज हमारे सीमा में घुसता है तो हमारे रडार पे वो आ जाता है। तो बैलिस्टिक Missile क्या करते हैं कि भाई मान लो कि ये जो रडार की सीमा ये है तो बैलिस्टिक Missile यहां से उड़ के जाएंगे, नीचे से उड़ के जाएंगे, तो रडार में पकड़ में ही नहीं आएंगे। क्लियर है? तो लो लेवल फ्लाइट होती है इनकी, ठीक है, इनकी भैया लो लेवल फ्लाइट होती है। लो लेवल फ्लाइट मतलब कि यह कम दु-, कम ऊंचाई पर उड़ते हैं, कम ऊंचाई पर उड़ते हैं, पर उड़ते हैं जिससे अभिनंदन मिग, मिग 21 में थे, ठीक है, कम ऊंचाई पर उड़ते हैं जिससे, जिससे वे रडार की पकड़ में नहीं आते, रडार की पकड़ में नहीं आते। उसके बाद एक और चीज होती है, पकड़ में नहीं आते। मान लो कि अगर उसके ऊपर कोई आप हीट सीकिंग Missile भी छोड़ते हो कि भाई इसको बीच में ही मार दें, तो हीट सीकिंग Missile भी एक अच्छे लेवल पे ऊंचाई पे कोई जहाज या Missile जा रहा हो तभी उसको मारेगा, ठीक है। तो हीट सीकिंग Missile के लिए क्या है भाई, अगर यहां से अगर कोई जहाज उड़ करके Missile जा रहा है और यहां से आप फायर कर दोगे तो जहां पे भी उसको ज्यादा हीट मिलेगी उधर जाके घूम के मार देगा। क्लियर? वहां पे जाकर के इसको, तो सबसे ज्यादा हीट कहां मिलती है? किसी भी Missile, किसी भी जहाज के पीछे वाले हिस्से में, जहां से क्या निकलता है, जहां से धुआं निकलता है, जहां से जेट निकलता है, राइट, वहां पे जाकर के मार देगा। तो अगर ये हमारे Missile, क्रूज Missile अगर लो लेवल फ्लाइट में उड़ते हैं तो ये ना पहले रडार के पकड़ में आएंगे और ना ही हीट सीकिंग Missile के पकड़ में आएंगे, जिससे कि उनको तबाह किया जा सके। ठीक है, बताइए सब लोग इस बात को समझ रहे हैं? एवरीबॉडी लो लेवल फ्लाइट में जाते हैं, बहुत ही नजदीक दूरी पे उड़ते हैं and horizontal to surface which help them to avoid detection from anti missile system. उसके बाद उस देश के अंदर कोई भी एंटी Missile सिस्टम लगा हो, एंटी Missile सिस्टम कोई भी लगा हो तो एंटी Missile सिस्टम भी सारे रडार के ऊपर ही काम करते हैं। तो एंटी Missile सिस्टम क्या होता है, जैसे ही उस देश के हद में कोई भी Missile आता है वो ऑटोमेटिक फायर होते हैं, ऑटोमेटिक उसको मार के गिरा देंगे। अब मान लो कि सारे जो हैं, जो दुश्मन के जो एंटी Missile सिस्टम है कि कोई भी Missile घुसेगा उसको मार देंगे, तो उसके लिए ऊंचाई निर्धारित है। अगर हमने एक ऐसा Missile मारा जो एकदम नीचे नीचे जाकर के मारेगा तो एंटी Missile सिस्टम उसको नहीं तबाह कर पाएगा। एवरीबॉडी अंडरस्टूड? बताइए सभी लोग इसको समझ रहे हैं?
सभी क्या आप लोग इसको समझ रहे हैं? एनीवन जो नहीं समझ रहा है? वेरी गुड। <clears throat> चलो <clears throat> दूसरा, प्लस जो हमारे क्रूज Missile हैं इनको कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है। इनको लॉन्च किया जा सकता, जा सकता है हवा से, मतलब हवा से हवा में मार कर सकते हैं। फिर सतह से भी इनको लॉन्च किया जा सकता है, सतह से, सतह से कहीं से भी मार, इनको स्टार्ट कहीं से भी किया जा सकता है। किसी जहाज में फिट करके मारा जा सकता है, किसी जमीन पे आर्टिलरी के माध्यम से मारा जा सकता है, शिप के, समुद्री जहाज के माध्यम से इसको मारा जा सकता है, और सबमरीन यानी कि पनडुब्बियों के हिसाब से मारा जा सकता है। हर्षी बिल्कुल खतरनाक होते हैं, और ये हमारे पास ही नहीं, ये कई देशों के पास हैं। <laughs> राइट, ये हमारे पास ही नहीं है, ये कई देशों के पास हैं। प्लस इनको पनडुब्बियों के माध्यम से मारा जा सकता है। तो यानी कि ये जो क्रूज Missile हैं ये हवा, सतह, समुद्री जहाज एंड पनडुब्बी किसी से भी चलाए जा सकते हैं। They can be launched from the air, from the land, from the sea and from the submarines. 7:30 में आज क्लास होगी, 100% क्लास होगी, ठीक है। 7:30 पे क्लास होगी, थोड़ा सा डिले हो सकता है अगर क्लास, नहीं तो क्लास टाइम से होगी, डोंट वरी। <clears throat> दूसरा, फिर हम देखते हैं कि अब इनको स्पीड के हिसाब से, स्पीड के हिसाब से हम इनको कैटेगराइज करते हैं। बस बस ये हम क्रूज Missile और बैलिस्टिक Missile दो चीजें समझ लें, उसके बाद से खत्म करते हैं इसको। पहला होता है जिसको हम बोलते हैं subsonic cruise Missile। Subsonic cruise Missile किसको कहते हैं? तो सबसोनिक क्रूज Missile को हम कहते हैं 1245 में 8/10 से भाग दे दो, मतलब 0.8 मैक, 1 मैक इज 1245। तो अगर हम भाग दे देंगे कैलकुलेटर से, एक मिनट, कैलकुलेटर 1245 इंटू एट। तो अगर किसी की भी स्पीड 9960 किलोमीटर पर आवर से कम है, यानी कि आप 9960 हटाइए, अगर किसी भी missile की स्पीड 1000 किलोमीटर पर आवर से कम है तो इसको हम कहते हैं सबसोनिक। सबसोनिक मतलब ध्वनि से कम गति का, ठीक है, इसको हम बोलेंगे सबसोनिक मतलब ध्वनि से कम गति का, ध्वनि से कम गति का, कम गति का क्रूज missile. दूसरे अगला होता है supersonic cruise missile. Supersonic cruise missile किसको कहते हैं? अगर किसी भी जहाज की स्पीड, देखो एक मिनट फिर से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा आप लोग इसलिए, अगर हम 1245 में 2 से करते हैं मतलब लगभग 2500 किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर के, और अगर इसको हम लगभग 3700 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है तो इसको हम कहते हैं ध्वनि से अधिक गति का, या इसको हम सुपरसोनिक कहते हैं। सुपरसोनिक ही लिखना आप, पहले को लिख लो सबसोनिक। सबसोनिक का मतलब हुआ भाई ध्वनि से कम गति का, सब मतलब कम। फिर अगले को लिखेंगे सुपरसोनिक, और फिर अंतिम में सुपर मतलब होता है ज्यादा, ज्यादा, और अंत में होता है हाइपरसोनिक। हाइपर मतलब होता है बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, यानी कि हाइपरसोनिक। इसको हम लिखेंगे hypersonic, hypersonic cruise missile, cruise missile. यहां पे क्या होगा कि अगर किसी की स्पीड लगभग 6000, मतलब आप समझ लो कि पैंसठ सौ, पैंसठ सौ किलोमीटर प्रति घंटा से अगर ज्यादा है तो इसको हम बोलेंगे हाइपरसोनिक। समझ रहे हो आप लोग, समझ रहे हैं? वन मैक हाँ, ध्वनि की गति से ज्यादा, बिल्कुल सालू। अगर सबसोनिक है तो 0.8 मैक, 1 मैक होता है 1245, तो 0.8 मैक मतलब 1000 किलोमीटर प्रति घंटा। दूसरा होता है सुपरसोनिक क्रूज missile 2 से 3 मैक, मतलब 2500 किलोमीटर से लेकर के 3700 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार। हाइपरसोनिक मतलब एक घंटे के अंदर, एक घंटे के अंदर वो 2700 किलोमीटर जा सकता है वो missile. फिर हम देखते हैं हाइपरसोनिक क्रूज missile, यानी कि 5 मैक से ज्यादा की स्पीड। एक मैक लिख लेना, 1 मैक जो होता है वो हमेशा कितना होता है, 1245 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप लोग बस ये मैक वाला ही सिस्टम याद रखना। 0.8 मैक से कोई कम है तो सबसोनिक है, कम स्पीड का है। अगर कोई missile 2 से 3 मैक का है तो वो सुपरसोनिक है, 5 मैक से ज्यादा है तो हम उसको कहेंगे भाई हाइपरसोनिक। बिल्कुल ही स्पीड से ही कंफर्म होता है कि ये कॉन्टिनेंट है, कॉन्टिनेंटल है या इंटरकॉन्टिनेंटल चलेगा, राइट। हाँ, दूसरा स्पीड तो है ही कांति सिंह, स्पीड तो है ही, स्पीड के अलावा एक और भी चीज होती है। मान लो, मान लो कि आपके, आपकी स्पीड ज्यादा है, हाइपरसोनिक है, लेकिन आपके पास फ्यूल कम है, आपके पास फ्यूल कम है तो तब भी तो दूर नहीं जाएगा ना। हर्षी एंड कांति, अगर आपके पास फ्यूल जो है, जो ईंधन है कम है, तेल ही नहीं है, टंकी ही छोटी है, राइट। स्पीड है कि कितने तेजी से कितनी दूर तक मार करेगा, कितनी तेजी से जाके मार करेगा। लेकिन कॉन्टिनेंटल इंटर कॉन्टिनेंटल कैसे डिसाइड होगा? कॉन्टिनेंटल इंटर कॉन्टिनेंटल डिसाइड होगा कि भाई कितना तेल इसमें भरा जा सकता है कि उतने दूर तक जाए, राइट। समझ रहे हो आप लोग? चलो तो ठीक है, एक काम करते हैं, अब मैं आपको बैलिस्टिक कल बताऊंगा क्योंकि यह काफी डिटेल में बताएंगे, आप लोग अच्छी से समझना, फिर एमआईआरबी भी बताएंगे, राइट। चलो ठीक है, so let us meet at 7:30, 7:30 पे फिर से मिलते हैं।
हाँ आज रहने देते हैं। <laughs> सेवन थर्टी पे फिर से मिलेंगे। इसको पूरे वीक में धीरे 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 करके हम लोग खत्म करेंगे, राइट? हाँ, डेली इसी टाइम पे ये होगी क्लास, थोड़े थोड़े देर पे खत्म करेंगे। और दूसरे क्लास को मैं सेवन थर्टी नहीं, कोशिश करता हूं एट पी एम रखने की, एट पी एम, उसको प्रूफ रीड भी करना है, ठीक है? उ-, उस क्लास को हम रखते हैं एट पी एम पे, eight P M Modern History. आप लोगों को भी थोड़ा आराम मिल जाएगा। <laughs> एट पी एम Modern History, ठीक है। Okay, thank you everyone, thanks and जय हिंद।